हेलो नमस्कार दोस्तों, जीके सीरीज के अगले वीडियो में आप सबों का स्वागत है। इससे पहले प्राचीन भारत के चार से पांच बड़े वीडियो अपलोड हो चुके हैं, जिसमें वैदिक सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता, महाजनपद, गुप्त वंश, मौर्य वंश के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का वीडियो आपको प्रोवाइड करा चुका हूं। उम्मीद है कि आप उसे देखे होंगे, और अगर नहीं देखे तो उन सब वीडियो को देखें और और महत्वपूर्ण क्वेश्चंस के कलेक्शंस को आप पढ़ के तैयार रहिए, क्योंकि ये सब क्वेश्चन जो दिया जा रहा है हंड्रेड परसेंट ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और काफी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। आज का भी जो वीडियो होगा इसमें मैक्सिमम क्वेश्चन पूछा हुआ क्वेश्चन उठाया गया है, तो आप प्रयास करिए कि पूरे वीडियो को देखिए, समझिए और प्रत्येक क्वेश्चन में मैं कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा जानकारी आपको देने का प्रयास करूंगा, जिसे सुन करके आप अपना तैयारी को और अच्छा कर सकते हैं। आइए क्वेश्चन को शुरू करते हैं। क्वेश्चन है कि 1526 ईस्वी में बाबर ने किस वंश के शासक को परास्त कर मुगल साम्राज्य की नींव डाली? ऑप्शन है सैयद वंश, बी लोदी वंश, सी तुगलक वंश, डी खिलजी वंश। दोस्तों ये सभी वंश जो है ये दिल्ली सल्तनत के वंश हैं और दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश लोदी वंश रहा है और लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था, जिसको हराकर 1526 में बाबर ने मुगल वंश की नींव रखी। तो इसका आंसर होगा लोदी वंश। आप ध्यान रखिएगा कि 1526 से पहले चार बार बाबर ने इंडिया में आक्रमण कर चुके थे और 1526 में जिसे हम पानीपत, इसे हम पानीपत उसी उस नाम से जानते हैं, तो 1526 में इसका पांचवा अटेम्प्ट था इंडिया में, जिसके बाद इसने एक बड़े साम्राज्य मुगल वंश की नींव रख दी। अगला प्रश्न, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? पहला ऑप्शन 21 अप्रैल 1529, बी 21 अप्रैल 1526, सी 20 अप्रैल 1527 और डी 15 अप्रैल 1528। का उत्तर होगा 21 अप्रैल 1526। देखिए दोस्तों डेट भी याद रखिएगा, डेट भी कई बार पूछा जाता है। अगला प्रश्न, बाबर ने प्रसिद्ध तुगलगामा तुलुगामा नीति का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? ऑप्शन है खानवा के युद्ध में, बी घाघरा के युद्ध में, सी पानीपत के युद्ध में, डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ था 1526 में, इसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी के खिलाफ जो युद्ध लड़ा था उसमें तुलगामा नीति का प्रयोग किया था सर्वप्रथम, और इसी युद्ध में सर्वप्रथम तोप का प्रयोग किया गया था, गोली का प्रयोग किया गया था। तो ये भी प्रश्न आता है कि वह कौन सा युद्ध था भारतीय इतिहास में जिसमें पहली बार तोप का प्रयोग किया गया तो वो था पानीपत का युद्ध, इसमें बाबर विजयी होता है। ठीक है, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है कि भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाई थी। देखिए ये सवाल कई बार पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको ध्यान से याद रखिएगा। ए अशोक ने, बी शेरशाह सूरी ने, सी अकबर ने और डी हुमायूं ने। तो इसका उत्तर होगा बी शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी भी मुगल काल के दरमियान बीच में आता है शासन करने 1540 के आसपास, जो हुमायूं को पराजित कर उसे तड़ीपार कर देता है और एक बीच में एक शासन काल रहता है शेरशाह सूरी का, उसी दरमियान इसने भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाया था। अगला क्वेश्चन, गुजरात विजय की यादगार में अकबर ने किसका निर्माण कराया था? ऑप्शन है बड़ा इमामबाड़ा, बी बुलंद दरवाजा, सी जामा मस्जिद, डी सिद्दी बशीर। ये भी क्वेश्चन रिपीटेड है, SSC का प्रश्न है। तो इसका उत्तर होगा बुलंद दरवाजा। अगला प्रश्न, आईन अकबरी एक महान ऐतिहासिक कृति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लिखी गई थी? आईन अकबरी, पहला ऑप्शन है अबुल फजल, बी अमीर खुसरो, सी फिरोज शाह और डी अब्दुल रशीद। उत्तर बताइए। तो इसका उत्तर होगा अबुल फजल। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है ये, इसको याद रखिएगा कि आईने अकबरी जो कि अकबर से संबंधित है, इसको लिखा गया था अबुल फजल ने। पानीपत की दूसरी लड़ाई 5 अप्रैल 1556 निम्नलिखित में से किसके बीच हुई थी? ए अकबर और हेमू, बी राजपूत और मुगल, सी बाबर और इब्राहिम लोदी, डी सिकंदर और आदिल शाह। तो इसका उत्तर होगा अकबर और हेमू। दोस्तों यह लड़ाई अकबर और हेमू के बीच उस वक्त हुई जब अकबर शासन में तुरंत बैठा ही था और अकबर और हेमू के बीच संघर्ष चलता है कि भारत में पूर्णतः राज किसका होगा। ठीक है, अगला प्रश्न लेते हैं। दीन ए इलाही नामक नया धर्म किसके द्वारा शुरू किया गया था? ये क्वेश्चन भी पूछा गया है और ये क्वेश्चन अन्य पीसीएस में भी पूछा गया है। पहला ऑप्शन हुमायूँ, बी जहांगीर, सी अकबर और डी शाहजहां। उत्तर बताइए। तो दीन ए इलाही नामक धर्म अकबर के द्वारा शुरू किया गया था, जो बहुत प्रसिद्ध रहा।
अगला प्रश्न, प्रसिद्ध मुस्लिम शासिका चांद बीवी जिसने बरार को अकबर को सौंपा, निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित था? देखिए कितनी बार पूछा गया क्वेश्चन है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है ये कई बार। पहला option Bijapur, B Golconda, C Ahmednagar और डी बरार। तो इसका उत्तर होगा अहमदनगर। अहमदनगर की शासिका थी चांद बीवी, जिसने बरार को अकबर को सौंपा था। अगला क्वेश्चन है कि मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को किसने प्रारंभ किया? ए शाहजहां, बी अकबर, सी जहांगीर और डी बाबर। तो इसका उत्तर होगा अकबर। आप ध्यान रखिएगा, दो तरह का नया चीज इसने स्टार्ट किया था, एक तो मनसबदारी प्रणाली और दूसरा दीन ए इलाही। अभी तुरंत आप पढ़े हैं, ये दोनों से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कई बार, दो तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, अपने अपने काल का महान संगीतज्ञ तानसेन किसके दरबार में थे? तानसेन का नाम से आप लोग परिचित होंगे। A जहांगीर, B अकबर, C शाहजहां और डी बहादुर शाह। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइए? तो इसका उत्तर होगा अकबर। ध्यान रखिएगा, अकबर संगीत प्रेमी भी था, जिसके कारण उसके दरबार में तानसेन रहा करता था। जो मुगल काल की राजभाषा कौन थी? A Urdu, B Hindi, C अरबी, डी फारसी। तो इसका उत्तर होगा फारसी। अगला क्वेश्चन है, किस युद्ध में भारत सॉरी किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी? ये उसी प्रश्न को देखिए दोबारा घुमा के पूछा गया है। प्लासी का युद्ध, तालीकोटा का युद्ध, सी पानीपत का प्रथम युद्ध, डी हल्दी घाटी का युद्ध। तो इसका उत्तर होगा सी पानीपत का प्रथम युद्ध। देखिए बाबर जब पानीपत युद्ध जीतता है 1526 में, तो उसके बाद लगातार वो दो तीन युद्ध और लड़ता है, जिसमें से खानवा का युद्ध जो कि 1527 ईस्वी में लड़ा, और यह युद्ध हुआ था राजपूत राजा राणा सांगा के बीच। और इसी समय बाबर ने पहली बार जिहाद शब्द का प्रयोग किया था, और जिहाद का अर्थ होता है इस्लाम की रक्षा के लिए धर्म युद्ध लड़ना, क्योंकि बाबर के पास ऐसी कोई भी ऐसा कोई मुद्दा नहीं था जिसको लेकर के वो राणा सांगा से युद्ध करता। तो ये धर्म को बचाने के लिए उसने एक भाषण दिया सैनिकों के सामने, और जिससे सैनिक काफी उत्साहित हुए और एक भीषण युद्ध लड़ा गया राणा सांगा और बाबर के बीच। इसमें यह भी कारण देखने को मिलता है कि बाबर ये समझ चुका था कि अगर भारत में अगर शासन करना है तो उसके लिए राणा सांगा को पराजित करना बहुत बहुत अधिक आवश्यक है, क्योंकि राणा सांगा उस समय भारत के शक्तिशाली शासकों में से एक आता था। अगला था चंदेरी का युद्ध, जो 1528 में मेदिनी राय के साथ इसने लड़ा था, जिसमें भी इसने जिहाद का का प्रयोग किया था। उसके बाद था घाघरा का युद्ध, जो कि महमूद महमूद लोदी के विरुद्ध लड़ा गया, और ये महमूद लोदी वही है जो इब्राहिम लोदी का भाई था, ठीक है। और घाघरा का युद्ध बिहार के घाघरा नदी के तट पे हुआ था। तो इतनी सारी बातें आप भी याद रखिएगा बाबर के विषय में। आगे बढ़ते हैं, और 1530 में इसकी मृत्यु भी हो गई थी। अगला प्रश्न, मुगल चित्रकारी किसके शासनकाल में चरमोत्कर्ष या पराकाष्ठा प्राप्त किया? A Shahjahan, B Akbar, C Jahangir, D Aurangzeb. तो इसका उत्तर होगा जहांगीर। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किसने अकबर की जीवन कथा लिखी थी? A Abul Fazal, B Faizi, C Abul Nabi Khan और डी बीरबल। तो इसका उत्तर होगा अबुल फजल। अभी तुरंत आपने पढ़ा है कि आईने अकबरी ये अकबर के जीवन कथा यानी अकबर के आत्मकथा के बारे में लिखा गया है और ये अबुल फजल ने लिखा था। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि हुमायूं नामा किसने लिखा था? A option Gulbadan Begum, B Mumtaz Mahal, C Maha Jahan Ara Begum, D Roshan Ara Begum. Humayun Nama किसने लिखा था? A Gulbadan Begum, B Mumtaz Mahal, C Jahan Ara Begum और डी रोशन आरा बेगम। तो दोस्तों हुमायूं नामा हुमायूं के जीवन से संबंधित है और हुमायूं की जो बीवी थी गुलबदन बेगम, इसी ने हुमायूं नामा की रचना की थी, इसने लिखा था। अगला प्रश्न, अकबर के शासन में महाभारत का फारसी भाषा में अनुवाद किया गया था, वह किस नाम से जाना जाता है? ए इकबालनामा, बी रज्मनामा, सी अकबरनामा और डी सकीनत उल औलिया। इसका उत्तर बताइए।
तो इसका उत्तर होगा रज्मनामा। देखिए ये क्वेश्चन रिपीटेड है कई बार SSC में, यूपी पीसीएस में। दोस्तों ये भी क्वेश्चन यहां से पूछता है कि किसके शासनकाल में महाभारत का फारसी अनुवाद कराया गया था। तो आप सवाल को अच्छे से पढ़िए ताकि उसके उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपसे छूटे नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस मुगल सम्राट ने सैयद भाइयों को गिराया? A Bahadur Shah, B Rafi ud Daula, C Shahjahan और डी मुहम्मद शाह। तो इसका उत्तर होगा मुहम्मद शाह। मुहम्मद शाह ने सैयद भाइयों को जो है परास्त किया था। अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन है कि किस मुगल शासक ने दो बार शासन किया? A Shahjahan, B हुमायूँ, C बाबर, D जहांगीर। तो इसका उत्तर होगा हुमायूँ। हुमायूँ जब 1540 तक शासन करता है, जो शेरशाह सूरी से वह हार जाता है, उसके बाद वह दोबारा 1555-56 के आसपास आकर के वह अपने शासन व्यवस्था को दोबारा हासिल कर लेता है। अगला प्रश्न, बीवी सॉरी अगला प्रश्न, भारत में बीवी का मकबरा स्थित है? ऑप्शन हैदराबाद में, बी सीकरी में, सी औरंगाबाद में और डी बीजापुर में। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइए? तो इसका उत्तर होगा औरंगाबाद में। दोस्तों औरंगाबाद की स्थापना औरंगजेब ने की थी और औरंगजेब ने ही अपने बीवी के नाम पर वहां बीवी का मकबरा बनवाया था। देखिए ये सवाल पूछा गया है रेलवे में। अगला अगला प्रश्न, फतेहपुर सीकरी स्थित लाल पत्थर से निर्मित शेख सलीम चिश्ती के मकबरे को किसने संगमरमर कराया? यानी शेख सलीम चिश्ती का जो मकबरा था उसको संगमरमर से किसने उसे बनवाया? A अकबर, B जहांगीर, C शाहजहां और डी दारा शिकोह। तो इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा जहांगीर। अगला क्वेश्चन है कि किस युद्ध को जीतने के बाद शेरशाह ने दिल्ली में अफगान सत्ता की स्थापना की? तो इसका ऑप्शन दिया है बिलग्राम युद्ध, बी कालिंजर का युद्ध, सी चौसा का युद्ध, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका उत्तर होगा बिलग्राम का युद्ध। शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच यह युद्ध 1540 में लड़ा गया था, जिसमें हुमायूं को हराकर शेरशाह ने अफगान सत्ता की स्थापना की थी। अगला क्वेश्चन, और इसी शेरशाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक रोड भारत में बनवाया था।
आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित भारतीय शासकों में से अकबर के समकालीन कौन थे? दोस्तों समकालीन से भी काफी क्वेश्चन पूछा जाता है और ये क्वेश्चन SSC में हाल फिलहाल में भी फिर पूछा गया है। ए ऑप्शन दिया है Rani Durgavati, B Ahilyabai, C Martand Varma, D Raja Sawai Jaisingh. तो इसका उत्तर होगा रानी दुर्गावती। ये क्वेश्चन पूछा गया कई बार, देखिए सीपीओ में भी पूछा गया 2003 में, ये क्वेश्चन पिछले ही वर्ष पूछा गया है SSC में। अगला क्वेश्चन, शाहजहां ने निम्नलिखित में से किस शहर में मोती मस्जिद बनवाई? A Delhi, B Jaipur, C Agra और डी अमरकोट। देखिए ये भी सीपीओ, एसआई और यूपीएससी में पूछा क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइए? तो इसका उत्तर होना चाहिए आगरा। मोती मस्जिद कहां पर है? आगरा में है। तो शाहजहां ने आगरा में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था। है कि किस मुगल बादशाह की मृत्यु दीनपनाह पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरने के कारण हुई? ए बाबर, बी हुमायूं, सी अकबर और डी जहांगीर। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइए? इसका उत्तर होना चाहिए हुमायूं। हुमायूं की मृत्यु पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हो गई थी। अगला क्वेश्चन, किस मुगल बादशाह के दुर्भाग्य पर व्यंग करते हुए लेनपुल ने लिखा है वह जीवन भर ठोकरें खाता रहा और ठोकर खाकर ही अपने जीवन का अंत हुआ? A बाबर, B Akbar, C हुमायूँ और डी शाहजहां। तो इसका उत्तर होगा हुमायूं। और हुमायूं के बारे में आप जानते हैं कि हुमायूं पहले शेरशाह से युद्ध करता है, पराजित होता है, उसे यहां से भागना पड़ता है, दोबारा 1555 में वो वापस आता है, फिर से युद्ध करता है, फिर वो जीतता है और अंततः फिर वो सीढ़ी से लड़खड़ा के गिर के मर भी जाता है। तो इसलिए हम देखते हैं कि इसके जीवन काल में लड़खड़ाने की स्थिति हमेशा बनी हुई होती है। इसलिए लेनपुल ने कहा है कि ठोकरें खाते हुए जीवन बिताया और उसके जीवन की अंत भी इसी स्थिति में हो गई। अगला प्रश्न, मुगल प्रशासन में मुहतसिब था? ए सेना अधिकारी, बी विदेश विभाग का प्रमुख, सी लोक आचरण अधिकारी और डी पत्र व्यवहार विभाग का अधिकारी। BPSC क्वेश्चन है, इसको ध्यान समझिएगा। तो इसका उत्तर क्या होना चाहिए बताइए? तो इसका उत्तर होगा लोक आचरण अधिकारी।
अगला क्वेश्चन है कि मुगल प्रशासन में मदद मास इंगित करता है। ए चुंगी कर, बी विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि, सी सैन्य अधिकारियों को दी जाने वाली पेंशन और डी बुआई। तो इसका उत्तर क्या होगा? तो इसका उत्तर होगा बी विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि। यानी कि जो शासक थे, जो राजा थे, उसके द्वारा जो विद्वान वहां रहते थे उनके दरबार में, उनको जो बिना टैक्स वाला जो भूमि दान किया जाता था उसे हम मदद ए मास कहते थे, या उस शासनकाल में उसे मदद ए मास कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन दिया है कि दास्तान ए अमीर हमजा, देखिए BPSC क्वेश्चन ये भी है, दास्तान ए हमीर अमीर हमजा का चित्रांकन किसके द्वारा किया गया? A Abdus Samad, B Mansur, C Mir Sayyid Ali और डी अबुल हसन। इसका उत्तर बताइए। तो इसका उत्तर होगा अब्दुस समद। दास्तान हमीर दास्तान अमीर हमजा का चित्रांकन अब्दुस समद के द्वारा किया गया था। BPSC क्वेश्चन है, ये सब ध्यान रखिए, सब बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सब है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले हजरत ए आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान की? तो इसका ऑप्शन दिया है बहलोल लोदी, सिकंदर लोदी, सी शेरशाह सूरी और डी इस्लाम शाह सूरी। तो इसका उत्तर होगा शेरशाह सूरी। शेरशाह सूरी जब सत्ता में बैठता है तो पहले वो हजरत ए आला की उपाधि धारण करता है और बाद में वह सुल्तान का उपाधि धारण कर लेता है। औरंगजेब द्वारा चलाए जिहाद का अर्थ है ए दार उल हर्ब, बी दाल उल इस्लाम, सी पवित्र युद्ध या डी जजिया। देखिए ये भी BPSC क्वेश्चन है। तो इसका उत्तर होगा दार उल इस्लाम। औरंगजेब द्वारा चलाए गए जिहाद का अर्थ था दार उल इस्लाम, जबकि बाबर ने जिस जिहाद की चर्चा की थी, जिस जिहाद के बारे में बताया था अपने सैनिकों को, वो था धर्म के लिए युद्ध। अगला प्रश्न, दिल्ली के लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? ए अकबर, बी नूरजहां, सी जहांगीर और डी शाहजहां। देखिए ये भी BPSC और यूपीपीसीएस में पूछा है क्वेश्चन है। उत्तर बताइए।
तो इसका उत्तर बहुत ही आसान है, इसका उत्तर होगा शाहजहां। अगला प्रश्न, हुमायूं द्वारा लड़े गए चार प्रमुख युद्धों का तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करें। युद्ध स्थलों के नाम अंकित हैं। <clears throat> यानी हुमायूं द्वारा जो लड़े गए जो युद्ध हैं उसको क्रम से रखना है। तो ये क्रम आपको दिया गया है, तो इसका उत्तर बताइए क्या हो सकता है। तो इसमें सबसे पहले उसने हुमायूं ने दौरा का युद्ध किया, उसके बाद चौसा का युद्ध हुआ, उसके बाद बिलग्राम युद्ध और उसके बाद सरहिंद युद्ध हुआ था। इसलिए इसका क्रम होगा ऑप्शन बी। ध्यान रखें, हुमायूं सबसे पहले दौरा का युद्ध किया, फिर चौसा का, फिर बिलग्राम और फिर सरहिंद। आप ऐसे इसको याद रख सकते हैं कि पहले उसने दौरा किया, उसके बाद उसको चौसा खेलने का मौका मिला, उसके बाद वह गांव गया और फिर वो शहीद हो गया। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन पे आते हैं। अगला प्रश्न है, रामचरितमानस के लेखक तुलसीदास किसके शासनकाल से संबंधित थे? A Chandragupta Vikramaditya, B Wajid Ali Shah, C Harshvardhan, D Akbar. तो इसका उत्तर होगा अकबर। इसकी चर्चा पहले भी हम कर चुके हैं कि तुलसीदास जो कि अकबर के दरबार में रहते थे। अगला प्रश्न, किस युद्ध में बाबर ने जिहाद यानी कि धर्म युद्ध का नारा दिया, तमगा नामक कर को समाप्त किया और युद्ध जीतने के उपरांत गाजी की उपाधि धारण की? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसको तोड़ तोड़ कर भी कई बार पूछा जा, जाता है कि किस युद्ध में जिहाद का नारा दिया गया, किस युद्ध के बाद उसने गाजी की उपाधि धारण की। ठीक है, ऑप्शन देखते हैं। पहला है खानवा के युद्ध में, बी घाघरा के युद्ध में, सी पानीपत के प्रथम युद्ध में, डी इनमें से कोई नहीं। उत्तर बताइए। तो इसका उत्तर होगा खानवा के युद्ध में, जो कि मेवाड़ के शासक राणा सांगा के बीच और बाबर के बीच हुआ था। यह युद्ध 1527 में हुआ और इसी युद्ध में बाबर ने जिहाद का नारा दिया और इसे जीतने के बाद उसने गाजी की उपाधि धारण की। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। मुबैयान नामक पद शैली के जन्मदाता बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी? ये क्वेश्चन बहुत ही छोटे भाषा में भी लिखा जा सकता है कि तुजुक ए बाबरी किस भाषा में लिखी गई थी। ऑप्शन ए फारसी में, बी उर्दू में, सी तुर्की में और डी अरबी में। इसका उत्तर होगा सी तुर्की में। आप जानते हैं कि बाबर एक तुर्क का शासक था, तुर्क का मुसलमान था, ठीक है, इसलिए इसे तुर्की भाषा में बाबर बाबरी को लिखा गया है, तुजुक ए बाबरी।
अगला प्रश्न, बाबर मूल रूप से कहाँ का शासक था? A Fergana, B Kandahar, C Taxila और डी पंजाब। तो इसका उत्तर होगा फरगना। बाबर के जो पिता थे वो फरगना के सरदार हुआ करते थे और बाबर जब भारत की ओर चढ़ाई करने लगा तो भारत के अभियान में उसने कंधार, तक्षशिला, पंजाब के प्रांतों को उसने जीत लिया था। अगला प्रश्न, मुगल साम्राज्य के दृढ़ीकरण के दृष्टिकोण से सबसे निर्णायक युद्ध था। ए पानीपत का प्रथम युद्ध, बी खानवा का युद्ध, सी चंदेरी का युद्ध और डी घाघरा का युद्ध। तो इसका उत्तर होगा खानवा का युद्ध, जिस युद्ध में बाबर और मेवाड़ के शासक राणा सांगा के बीच घमासान युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न में इधर कुछ युद्धों के नाम और उसके डेट दिए गए हैं और इधर कुछ शासकों के नाम है जिनसे बाबर की युद्ध हुई थी। ये बाबर द्वारा लड़े गए युद्ध है और इधर बाबर जिनसे युद्ध लड़ा है उसका नाम दिया गया है। तो आपको बताना है कि कौन इसमें से सही तरह से मैच हो सकता है, ये आपके ऑप्शन दिए गए हैं। तो सबसे पहले पानीपत का युद्ध 1526 में इब्राहिम लोदी साथ हुआ, खानवा का युद्ध 27 में राणा सांगा के साथ हुआ, चंदेरी का युद्ध मेदिनी राय से और घाघरा का युद्ध 29 में अफगानों के विरुद्ध महमूद लोदी जो इब्राहिम लोदी के भाई थे। तो ये क्रम बिल्कुल सही रखा गया है, ए बी सी डी और एक दो तीन चार। तो A B A B C D एक दो तीन चार ऑप्शन ए में ही दिया गया है, तो ये आपका उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की? ए जहांगीर, बी औरंगजेब, सी हुमायूँ और डी शाहजहां। उत्तर बताइए। इसका उत्तर होगा शाहजहां। मुगल मुगल वंश का शासन, शासन जो था पहले आगरा से चलता था, लेकिन शाहजहां ने इसे दिल्ली स्थापित कर दिया और दिल्ली को राजधानी बनाया। अगला प्रश्न, अकबर के युवावस्था में उसका संरक्षक था? A Hemu, B Faizi, C Abul Fazl और डी बैरम खां। तो इसका उत्तर होगा बैरम खां। वास्तविकता में अकबर जब शासन के गद्दी पर बैठा उस समय उसकी आयु बहुत ही कम थी और उस समय बैरम खां ही उसके पूरे शासन व्यवस्था को देखता था और उसका संरक्षक के रूप में काम किया। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस स्थान पर नादिर शाह ने चढ़ाई नहीं की थी? A Lahore, B Karnal, C Delhi और डी कन्नौज। तो इसका उत्तर क्या होगा बताइए। तो नादिर शाह ने कन्नौज पर चढ़ाई नहीं की थी।